हेलो फ्रेंड, मैं हूँ विनीता। Vinita Ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं एकदम हेल्दी और टेस्टी watermelon juice. गर्मियों का सीजन चल रहा है तो अभी तरबूज बहुत ही फ्रेश मिल रहे हैं, तो इसे एक बार बनाना तो बनता है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहले हम तरबूज को काट लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पर हमने तरबूज को काट लिया है, तो बीच से हमने इसे काट लिया है और इसके बाद हमें काटने की ज़रूरत नहीं है। और अब हम इसका जो पल्प है उसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर आप इस तरह का कोई भी सर्विंग स्पून लीजिए और पल्प को इस तरह से निकाल लीजिए, या फिर चम्मच चाकू जैसे आपको आसान लगे उस तरह से सारे पल्प को निकाल लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बीज है उसे भी अलग करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही तरबूजों को बहुत बारीक छोटे-छोटे टुकड़ों में काटने की ज़रूरत है। इसी तरह से ये आसानी से निकल जाते हैं और इसे निकालकर एक बाउल में रखते जा रहे हैं और इसी तरह से सारे पल्प निकाल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने सारे पल्प निकाल लिए हैं। तो आधा तरबूज हमने यूज किया है और अब हम इसे मिक्सी जार में डाल देंगे और इसी के साथ हम डालेंगे दो टेबल स्पून चीनी। चीनी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम डाल रहे हैं एक छोटे चम्मच चाट मसाला, एक छोटे चम्मच काला नमक। आप चाहें तो यहाँ पर नींबू का जूस, पुदीना भी ले सकते हैं। अब इसे बढ़िया से ग्राइंड कर लेंगे। हमने बढ़िया से ग्राइंड कर लिया। अब तरबूज के जूस को छान लेंगे ताकि जो भी इसमें बीज वगैरह है वो निकल जाए। तो हमने ये पूरे जूस को छान लिए हैं और इसमें थोड़ा सा पल्प और बीज जो है वो रह गए हैं, इसे हम हटा लेंगे। और अब हम तरबूज के जूस को सर्व करेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि सर्व करने से पहले सर्विंग गिलास में दो तीन आइस क्यूब डाल देंगे और थोड़ा सा चाट मसाला। इसके बाद हम ये तरबूज का जूस डाल देंगे। तो यहाँ पे ठंडा ठंडा ये जो तरबूज का जूस है ना, आपको पीने में मज़ा ही आ जाएगा। तरबूज गर्मियों में बहुत ही सस्ता और बहुत ही फ्रेश मिलता है, तो क्यों ना इस गर्मी हेल्दी तरबूज का जूस बनाएं। तो ठंडा ठंडा एकदम रेफ्रेशिंग हमारा watermelon juice बनकर तैयार है। आप इसे गर्मियों में एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप इसे बच्चों को दे सकते हैं, हेल्दी है, टेस्टी है और एकदम ही ठंडा ठंडा पियेंगे ना तो आपका दिल ही खुश हो जाएगा। तो रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।